पश्चिम सिंहभूम जिला के कोल्हान जंगल के गोइलकेरा थाना अंतर्गत हाथीबुरु जंगल के आगे सोसोपी गांव के पास नक्सलियों और सुरक्षा बलों के बीच सुबह मुठभेड़ हुई, जिसमें सीआरपीएफ साठ बटालियन के दो जवान घायल हो गए थे। इनमें से एक की मौत हो गई है। मुठभेड़ के बाद नक्सली पहाड़ों में बसे घने जंगल का फायदा उठाकर भाग खड़ा हुए, जबकि सुरक्षा बलों ने साथी घायल जवानों को जंगल से सुरक्षित तरीके से निकाल लिया। घायल जवानों को हेलीकॉप्टर की मदद से रांची लाया गया और यहां के मेडिका अस्पताल इलाज के लिए भर्ती कराया गया। जानकारी के अनुसार एक जवान की मृत्यु हो गई है। बलिदानी जवान का नाम सुशांत कुमार है। वो ओडिशा के रहने वाले हैं। 9 अगस्त को टोंटो थाना क्षेत्र के तुम्बाहाका के जंगल में एक करोड़ के इनामी नक्सली मिसिर बेसरा के दस्ते के साथ सुरक्षा बलों की मुठभेड़ हुई थी। एक करोड़ के इनामी नक्सली मिसिर बेसरा समेत अन्य बड़े नक्सली अपने दोस्तों के साथ तुम्बाहाका के पहाड़ी क्षेत्र में कैंप किए हुए हैं। इसको देखते हुए सुरक्षा बलों ने सतर्कता के साथ धीरे धीरे सर्च अभियान शुरू किए। इसी दौरान सुरक्षा बल को देखते ही नक्सलियों ने अंधाधुंध फायरिंग शुरू कर दी। जवाबी कार्रवाई में सुरक्षा बलों ने भी कई राउंड गोलियां चलाई। सुरक्षा बलों को भारी पड़ता देख नक्सली धीरे धीरे पीछे हटने लगे। वहीं मिसिर बेसरा समेत अन्य बड़े नक्सली भी जंगल पहाड़ का लाभ उठाकर भाग खड़े हुए। सर्च ऑपरेशन के दौरान सुरक्षा बलों को मिसिर बेसरा के कैंप तक पहुंचने का मौका मिला, जहां जनरेटर, पेन ड्राइव, आपत्तिजनक सामग्री, खाने बनाने का सामान, नक्सली साहित्य, पोस्टर, बैनर समेत कुछ हथियार भी बरामद हुए।
अपने राज्य से जुड़ी हर ताजा खबरों के लिए आप हमें सब्सक्राइब करें, साथ ही बेल आइकन बटन दबाना ना भूलें।